PSU banks, railway, defence, इन सेक्टर्स में आई रैली के बाद आप लोगों ने बहुत सारे सेक्टर्स पे कहा कि अब इन सेक्टर्स में रैली आने वाली है, जैसे कि ईवी, आईटी, केमिकल, फार्मा। आप में से कई लोगों ने मुझसे पूछा कि मेरे हिसाब से मैं डिटेल्ड एनालिसिस वीडियो बना के बताऊं कि कौन से सेक्टर में तेजी आने वाली है, और कई ऐसे लोग हैं आप में से जो IRFC, RVNL इस तरह के स्टॉक्स जो ऑलरेडी बहुत रैली दे चुके हैं, उनके जो भी रेट्स उस टाइम पे करंट मार्केट प्राइस चल रहा था वो डाल के पूछ रहे हैं कि क्या अभी भी हम इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आज आप सबके जिन्होंने कमेंट किया और जिन्होंने कमेंट नहीं किया, आप सबके ये जो क्वेरी है कि अब कहाँ पैसा बन सकता है, कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए, उस क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। जैसे कि हमारे जो पेड मेंबर्स हैं उनको आपकी स्क्रीन पर है, हमने कितने कम कम रेट्स पे ये सारे स्टॉक्स रेकमेंड करे जिन्होंने ह्यूज रैली दी। तो in stock market as I always say कि जितना इंपॉर्टेंट स्टॉक सिलेक्शन है उतना ही इंपॉर्टेंट है time of entry and time of exit. तो अब इस टाइम पे कौन सा ऐसा सेक्टर है जो रैली देने वाला है, तो आज मैं आपको ऐसे चार सेक्टर्स बताऊंगी और उसके बाद ऐसे एक पर्टिकुलर सेक्टर जिसके लिए मैं सबसे ज़्यादा बुलिश हूँ, उस सेक्टर का एनालिसिस, उस सेक्टर के स्टॉक्स पांच जिनमें अभी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिनमें रैली आने वाली है विथ प्रॉपर रीजन, ये सारी चीज़ें हम आज के वीडियो में कवर करने वाले हैं। लेकिन डेफिनेटली जब मैं आपको ये स्टॉक्स बताती हूँ उसके बाद में आपको अपनी खुद की रिसर्च करनी है and investment is something which is very personal, क्योंकि ये टोटली डिपेंड करता है आपकी खुद की फाइनेंशियल हेल्थ पे, आपकी खुद की फाइनेंशियल प्रोफाइल पर कि आप कहाँ इन्वेस्ट करें, कब करें, कितना अमाउंट करें, कितने टाइम के लिए करें। तो अगर आप चाहते हैं कि कस्टमाइज्ड वे में आपका पर्सनल फाइनेंशियल हेल्थ रिव्यू करके मैं आपको बताऊं आपको कहाँ कब कितना इन्वेस्ट करना है, उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं nine eight two one six double one double six seven पे। आप हमें कांटेक्ट करने के लिए मेल भी कर सकते हैं Investopedia India zero at the rate Gmail dot com पे, या फिर नीचे कमेंट करके भी बता सकते हैं। Now let's start with today's video. उसके पहले एक छोटा सा टास्क, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं या अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो नीचे subscribe and bell button press करके चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए एंड वीडियो अगर अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Now let's get started. तो डेफिनेटली अगर हम बात करें सेक्टर्स जो अब रैली दे सकते हैं तो आईटी, फार्मा, केमिकल, ये तीनों सेक्टर्स के लिए मार्केट एंड मैं खुद बुलिश हूँ। लेकिन सबसे ज़्यादा बुलिश मैं जिस सेक्टर के लिए हूँ जो हम आज कवर करने वाले हैं, जिसके स्टॉक्स हम डिस्कस करने वाले हैं, वो है PSU commodity. Yes, PSU commodity. अब पीएसयू का क्या मतलब हुआ? पब्लिक सेक्टर यूनिट, जिस कंपनीज जिनमें गवर्नमेंट का होल्डिंग है, they are called as PSU. Now PSU commodity मतलब कि पीएसयू कंपनीज जो कमोडिटी में डील कर रही है।
अब कौन से ऐसे पांच stocks हैं जिसमें आपको अब इन्वेस्ट करना चाहिए, ये डिस्कस करने के पहले मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे पीएसयू stocks जिनसे अभी आपको दूरी बना के रखनी है और क्या रीज़न है इस दूरी का वो भी मैं आपको बताती हूँ। PSU oil distribution companies like ONGC, इसमें अभी आप इन्वेस्ट करने से थोड़ा सा दूर रहिए क्योंकि इसका एक रीज़न है। देखिए, जो क्रूड है उसके प्राइजेस अभी तक लो थे और इन लोगों के रेट्स अप थे, तो प्रॉफिट मार्जिन अच्छा था इन कंपनीज के लिए। अब अभी क्रूड के प्राइजेस बढ़ चुके हैं और ये लोग अपने सेलिंग प्राइस बढ़ा नहीं सकते क्योंकि इलेक्शंस बहुत पास में हैं। तो क्रूड के प्राइजेस बढ़ने की वजह से और इनके सेलिंग प्राइसेस उतना ही रखने की वजह से जो प्रॉफिट मार्जिन है वो कम हो गए, which eventually will affect the profitability of these companies. तो अभी ये थोड़ा सा जो छः महीने, एक साल, डेढ़ साल का टाइम है वो इन कंपनीज के लिए डिफिकल्ट रह सकता है जब तक इलेक्शंस नहीं हो जाते। तो इनसे थोड़ा सा दूरी रखिए PSU oil distribution companies. Coming कि किस में हम इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो पहला स्टॉक आज का है नालको। नालको का फुल फॉर्म अगर मैं बात करूं तो नेशनल एल्यूमिनियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, तो कंपनी के नाम में ही है एल्यूमिनियम, तो डेफिनेटली नालको जो है वो एल्यूमिनियम में डील करती है। अगर हम बात करें नालको की वर्किंग की तो NALCO has integrated and diversified operations in mining, metal and power. Government holding की अगर हम बात करें तो 51.5% का स्टेक गवर्नमेंट का है in NALCO and ministry of mines के अंडर में आती है NALCO. NALCO schedule A Navratna CPSE company है which was established on 7th January 1981 and is registered in Bhubaneswar. It is one of the largest integrated bauxite, alumina, aluminium power complex in the country. Since 1987 till today, continuously NALCO is reporting profit year on year, and NALCO is one of the leading foreign exchange earning CPSE for India. So definitely NALCO has been doing very good. It is one of the monopoly companies, largest companies in aluminium and bauxite. Bauxite की अगर हम बात करें तो ग्लोबल लेवल पे बॉक्साइट ने बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन शो किया है। 2035 तक it is expected कि जो बॉक्साइट का मार्केट है वो और बहुत ज़्यादा ग्रो करने वाला है। तो definitely I am very much bullish on bauxite as well as NALCO. अगर हम इसका चार्ट देखें, आपकी स्क्रीन पर है, अभी ये 97.35 पर ट्रेड कर रहा है, which is still low than its all time high. और एनीवेज अगर हम बात करें पीएसयूज की तो भी गवर्नमेंट का बहुत ज़्यादा फोकस है पीएसयूज पे, पीएसयू ट्रांसफॉर्मेशन पे, पीएसयू रीस्ट्रक्चरिंग पे। एंड ट्रस्ट मी, कई ऐसी पीएसयू कंपनीज है जो अभी बहुत ज़्यादा ग्रो करके नाल्को के रेट से कहीं ज़्यादा रेट पे ट्रेड कर रही है और उनसे कहीं गुना ज़्यादा पोटेंशियल नाल्को होल्ड करता है। So definitely NALCO is a good buy right now. Coming on to the second one, NMDC. NMDC का फुल फॉर्म है National Mineral Development Corporation. It is a Indian public sector of course unit which deals into exploration of iron ore, copper, rock phosphate, limestone, dolomite, gypsum, bentonite, magnesite, diamond, tin, tungsten, graphite and coal. So definitely NMDC is one of the India's largest iron ore producer. Since inception, the corporation under the administrative control of Ministry of Steel, जैसे हमने बात करी नाल्को मिनिस्ट्री ऑफ माइनिंग में है, उसी तरीके से NMDC comes under Ministry of Steel, but any which way ultimately Government of India, इसीलिए PSU है। Now it has been, uh, involved into exploration of wide range of minerals, as I told you, and holds a very strong position. It is single largest producer of iron ore in India and sixth largest producer over the world. Definitely NMDC, अब अगर हम चार्ट देखें NMDC का, very interesting. NMDC currently is at 149 rupees and this rate is much lower than its all-time high. And now the chart, if we look at the chart technically, it is ready for its multi-year breakout. So definitely a very good buy at this point of time. Coming on to the third one, MOIL. MOIL is a mini Ratna state-owned company which deals into manganese ore and it is headquartered in Nagpur, India. MOIL holds 50% market share and therefore is largest producer of manganese ore in India. MOIL operates in 11 mines in adjoining districts of Maharashtra and Madhya Pradesh. अगर MOIL का हम चार्ट देखें, आपकी स्क्रीन पर है, इसका भी जो ऑल टाइम हाई रहा है उससे अभी ये नीचे ट्रेड कर रहा है and holds huge potential to grow. Coming on to the fourth stock of today's video, that is SAIL. SAIL full form is Steel Authority of India, so definitely deals into steel. This is a public sector undertaking and is based in New Delhi. It comes under Ministry of Steel of Government of India and turnover reported is one lakh five thousand three ninety-eight crore for fiscal year 2022-23. अगर हम चार्ट देखें सेल का, अगेन ये अपने ऑल टाइम हाई से बहुत नीचे 96 के रेट पे ट्रेड कर रहा है। नाउ वेरी इंटरेस्टिंगली, अभी मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी स्टॉक्स मैंने डिस्कस करे, अभी लास्ट वन बचा है, इन सब स्टॉक्स की एक कॉमन ब्यूटी है कि ये अपना जो वैल्यूएशन है, जिस रेट पे भी अवेलेबल है, वो बहुत अट्रैक्टिव है looking at the PSU and PSU commodity market scenario right now. Second, इसमें लैंड बैंक बहुत स्ट्रॉन्ग है। लैंड जो है मतलब कि जो प्रॉपर्टी स्टोरी है, जो इनके पास में प्रॉपर्टी है, इनके जहाँ जहाँ पे ऑफिसेस है, जो इनकी you know units है वो सब दे ओ this places, ये इन्होंने खरीद रखी है, रेंटेड या लीज्ड नहीं है। और अगर हम वैसे भी बात करें पीएसयू पे गवर्नमेंट का भी फोकस है ही, उसके अलावा पीएसयू का जो बिजनेस मॉडल होता है that is very secure. अगर गवर्नमेंट फोकस कर रही है तो पीएसयू के लिए ये बहुत ही ज़्यादा गोल्डन टाइम है। अब coming on to the fifth pick of today's video, Coal India. Coal India की सेंट्रल पब्लिक सेक्टर यूनिट है एंड मिनिस्ट्री ऑफ कोल के अंडर आती है। कोलकाता में इसके हेडक्वार्टर्स हैं and this is largest government owned coal producer over the world, not only in India but over world wide. If you talk about the chart again, आप देखिए इसका जो ऑल टाइम हाई है उससे कोल इंडिया अभी बहुत नीचे ट्रेड कर रहा है and has huge potential to grow. So definitely ये सारे स्टॉक्स बहुत अच्छे हैं, लेकिन अगेन एज I said कि फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स बहुत ही ज़्यादा कस्टमाइज्ड है, it can not be generalise. तो आपका कितना इन्वेस्टमेंट एपेटाइट है, कितने टाइम के लिए, किस टारगेट से आपको इन्वेस्टमेंट करना है, उस सब पे भी डिपेंड करेगा कि आपको इनमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। So again, if you want personalised advice, you can contact us on nine eight two one six double one double six seven. I hope you like the video. Thank you so much.